കേന്ദ്ര ആഭ്യന്തരമന്ത്രി അമിത് ഷായുമായി news eighteen group editor Rahul ജോഷിയുടെ പ്രത്യേക അഭിമുഖം തത്സമയ സംപ്രേഷണത്തിലേക്ക്.
अमित जी, सबसे पहला सवाल, हम लोग गुजरात में हैं, चुनावी माहौल गर्म है, अ, गुजरात आपकी जन्मभूमि भी रही है, आपकी कर्मभूमि भी रही है। पहला सवाल बहुत सीधा और सरल है, अ, कितनी सीट देते हैं गुजरात में आप भारतीय जनता पार्टी को?
देखिए, सीटों के आकलन करने के लिए तो बहुत जल्दबाजी होगी, मगर मैं इतना निश्चित कह सकता हूं, दीपावली के समय से लगभग मेरा गुजरात में आज सोलहवां दिन है। इतना निश्चित कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी यहां पर अपने सभी चुनावी रिकॉर्ड तोड़कर सर्वाधिक सीट और सर्वाधिक मत प्राप्त कर कर विजयी बनेगी और प्रचंड बहुमत के साथ यहां पर हम सरकार बनाएंगे।
क्या आप माधव सिंह सोलंकी का 1985 का रिकॉर्ड, जो कि 149 सीटों का था, उसको ब्रेक कर पाएंगे?
देखिए, माफ करना आप मुझे, हम रिकॉर्ड तोड़ने की राजनीति नहीं करते हैं, ना हमारी किसी से स्पर्धा है। हमारा चुनाव का लक्ष्य है हर एक मतदाता का संपर्क हो और जो भारतीय जनता पार्टी को वोट देने वाला मतदाता है वो हमारे कार्यकर्ता की जिम्मेदारी है कि वो हर एक मतदाता का मतदान हो। हम चुनाव के जरिए हमारी पार्टी की आइडियोलॉजी को, हमारे संगठन को एक्सपांड करना चाहते हैं और यहाँ मजबूत सरकार देकर एक सुरक्षित, सुविकसित, संस्कृत और शिक्षित गुजरात बनाना चाहते हैं, जो हम सालों से कर रहे हैं।
अमित जी, इस बार इस चुनाव में अहम और मेन मुद्दा क्या है? क्या फिर से एक बार मोदी जी पर भरोसा, मोदी जी के लिए प्यार, या फिर भू-, भूपेंद्र जी का प्रदर्शन भी इस बार एक बड़ा मुद्दा रहेगा?
आप दोनों को अलग नहीं कर सकते हो। 1990 से लेकर आज तक भारतीय जनता पार्टी गुजरात में एक भी चुनाव नहीं हारी। ये भारतीय जनता पार्टी का क्लियर कट रिकॉर्ड है और आप सभी जर्नलिस्टों को मालूम पड़ना चाहिए, जब कभी भी हम चुनाव के मैदान में भारतीय जनता पार्टी गुजरात के कार्यकर्ता गए, हमने विजय प्राप्त की है और वो विजय का कारण है गुजरात की जनता का आशीर्वाद और असीम स्नेह। और मैं मानता हूं कि हमने गुजरात की जनता की अपेक्षा पर खरा उतरने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है। यही गुजरात है जहां एक जमाना था कांग्रेस का शासन था, 365 दिन के साल में से ढाई सौ, ढाई सौ दिन तक कर्फ्यू रहता था। आज गुजरात के 20 साल के लड़के को अगर पूछ ले कि भैया कर्फ्यू क्या होता है, तो जनरल नॉलेज में वो फेल हो जाएगा। जनरल नॉलेज के एग्जाम में उसने कर्फ्यू देखा ही नहीं।
मैं खुद विद्यार्थी परिषद के काम के लिए पोरबंदर गया था। एक लेमरेटा स्कूटर के पीछे बैठकर मैं जा रहा था। पोरबंदर की सीमा शुरू होती थी, वहां पर एक बोर्ड लगाया था दबंगों ने कि यहां से पोरबंदर शुरू होता है, कानून और व्यवस्था की हद यहां पर पूरी होती है। और नोटिफिकेशन निकालकर कांग्रेस सरकार ने पोरबंदर की जेल को बंद करना पड़ा था, क्योंकि जेल चलाना वहां संभव नहीं था। इससे लेकर आज तक जो भारतीय जनता पार्टी का शासन रहा, विशेष कर कर मोदी जी का जो कालखंड रहा और मोदी जी के बाद का कालखंड, हमने यहां पर कानून और व्यवस्था की मजबूत एक अभेद दीवार सरहदी राज्य के अंदर खड़ा करने के लिए हम सफल हुए हैं और इसके अच्छे नतीजे आए हैं, क्योंकि कानून और व्यवस्था की अगर स्थिति ठीक है तो शिक्षा का स्तर भी सुधरता है, ग्रामीण विकास भी होता है, शहरी विकास भी होता है और इन्वेस्टमेंट भी आता है। तो इन टोटो गुजरात के डेवलपमेंट में बहुत अच्छे तरीके से हम परफॉर्म कर पाए हैं।
अमित जी, पिछले 27 सालों से गुजरात की जनता भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में ही मत डालती आई है। इस बार कह रहे हैं कि एक तीसरी पार्टी भी जो है, आम आदमी पार्टी, उसने भी जो है अपना, अपनी प्रेजेंस यहाँ पे बनाई है। कैसे देखते हैं आप, क्या इस बार ये लड़ाई त्रिकोणीय है?
देखिए, आपने आपके यहाँ पर काम करने वाले जर्नलिस्टों से चर्चा किया होता तो शायद ये सवाल अलग तरीके से पूछते हैं। ऐसा नहीं है कि हर बार कांग्रेस और भाजपा के बीच में ही मुकाबला। बीच में केशुभाई पटेल ने अपनी पार्टी बनाई, इसके बीच में शंकर सिंह वाघेला ने पार्टी बनाई, उसके पहले चले जाए भाजपा जीतने के पहले तो चीमन भाई पटेल, जो राजनीति के बहुत बड़े जानकार व्यक्ति माने जाते हैं और जिनकी जनस्वीकृति भी काफी थी एक जमाने में, उन्होंने भी अपनी पार्टी बनाई। गुजरात ने कभी भी तीसरी पार्टी के कंसेप्ट को एक्सेप्ट नहीं किया है। गुजरातियों का स्वभाव है सबकी सुनते हैं। अब सुनने के कारण किसी के मन में भ्रांति हो जाए तो मैं क्या कह सकता हूं, डिब्बे खुलने दीजिए, परिणाम बहुत स्पष्ट आने वाला है।
अमित जी, बहुत लोगों का कहना, हमारे यहाँ पत्रकार जो साथी हैं उनका कहना यह है कि भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई इस बार भारतीय जनता पार्टी से ही है, क्योंकि काफ़ी बड़े-बड़े नेताओं का टिकट।
तो अच्छा ही है, जो जीतेगा वो भाजपा का जीतेगा।
जी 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 <laughs> पर सवाल यह है कि काफ़ी बड़े नेताओं के टिकट कट गए हैं, काफ़ी लोगों को आपने, जो कि बहुत समय से भारतीय जनता पार्टी के संग जुड़े हैं, पांच बार एमएलए रहे हैं, सात, सात बार एमएलए रहे हैं, मधु श्रीवास्तव हों, योगेश पटेल हों, इस तरह लोगों को इस बार टिकट नहीं मिला। तो क्या इस वजह से, और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि ये बीजेपी वर्सेस बीजेपी लड़ाई है, कि कहीं इस वजह से कोई लोगों में थोड़ा सा मन मुटाव तो नहीं है?
जरा भी मनमुटाव का सवाल नहीं है। आप जो कह रहे हैं वो पहली बार नहीं हुआ है। मैं उन्नीस सौ पचानवे से भारतीय जनता पार्टी की चुनावी प्रक्रिया को बहुत नज़दीक से देखने वाला कार्यकर्ता हूं और दो हज़ार दो से प्रक्रिया के अंदर बैठने वाला कार्यकर्ता हूं। हर बार तीस प्रतिशत के आसपास टिकट और चेहरे बदलते हैं। ये हर बार की प्रक्रिया है, मगर एक भी बड़ा चेहरा बागी बनकर नहीं खड़ा है।
जी।
आज सभी लोग पर्चा डलवाने के लिए गए, सभी के भाषण हुए हैं, सभी आप लोगों के इंटरव्यू में भी आ रहे हैं।
जी।
भारतीय जनता पार्टी का एक कल्चर है कि भारतीय जनता पार्टी में जो फैसला होता है वो स्वाभाविक रूप से अगर मेरे लिए कोई मुझे पसंद ना आए ऐसा फैसला होगा तो मैं व्यक्ति हूं, अंततोगत्वा दुख तो होगा ही होगा, मगर इसका मतलब ये नहीं कि मैं पार्टी के खिलाफ काम करूंगा। पार्टी की एक डिसिप्लिन होती है, पार्टी की एक संस्कृति है और हमारी पार्टी की एक परंपरा भी है। और हमारे सारे नेता, मेरी सबसे बात हुई है, एक लाइन से भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए कटिबद्ध है और पूर्ण जोश से लगे हुए हैं।
नहीं, हम लोगों ने सुना है कि आप खुद पर्सनली सबसे बात कर रहे हैं और यहाँ पर जमे हुए हैं और, अ, भारतीय जनता पार्टी के सीनियर वरिष्ठ नेताओं से भी।
जमे क्या हुए, मैं यहीं का हूं भाई, कहां बाहर भेजते हो आप?
जी जी, नहीं नहीं, मेरा मतलब है आप दिल्ली से, दिल्ली से यहाँ जमे हुए हैं पिछले दो महीनों से।
मैं गुजरात का ही हूं।
<laughs> जी। अ, अमित जी, पिछले, अ, दस सालों में आप लोगों ने कुछ मुख्यमंत्री बदले प्रदेश में। पिछली बार तो आपने पूरी की पूरी कैबिनेट ही बदल डाली। अ, इस बार भी जो कैबिनेट में कुछ मंत्री हैं उनके भी कुछ के टिकट कटे हैं। अ, तो क्या मोदी जी के यहाँ से जाने के बाद, आपके यहाँ से जाने के बाद गुजरात में एक स्थिरता आ पाई है? गुजरात अपना नेता ढूंढ पाया है?
ना जी ना जी, देखिए ये एनालिसिस ठीक नहीं है। मैं आपको बताता हूं, मोदी जी के जाने के बाद आनंदीबेन पटेल मुख्यमंत्री बनी। आनंदीबेन का जाने का कोई और कारण न था, हमारी पार्टी का नियम था कि पचहत्तर साल तक काम करते हैं। उनके पचहत्तर साल समाप्त होने में दो महीने थे, आनंदीबेन को बदला गया। उसके बाद में विजय भाई आए, विजय भाई पूरे पांच साल अपने पूरे किए और भूपेंद्र भाई कर रहे हैं, भूपेंद्र भाई के नेतृत्व में ही हम चुनाव लड़ रहे हैं। इसके बाद भूपेंद्र भाई को ही मुख्यमंत्री बनना है। अस्थिरता का सवाल कहाँ है? कोई सवाल ही नहीं पैदा होता अस्थिरता।
मेरा एक सवाल ये भी आने वाला था कि क्या भूपेंद्र जी ही वापस मुख्यमंत्री बनेंगे, उसका आपने जी जी जी।
हाँ जी, मैंने कह ही दिया, भारतीय जनता पार्टी का बहुमत आएगा तो श्री भूपेंद्र पटेल ही मुख्यमंत्री बनेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं।
अमित जी, एक चीज़ देखी गई है कुछ पिछले कुछ सालों में कि ये एक फ्रीबीज की राजनीति चालू हुई है। आप लोगों ने उसके अगेंस्ट मतलब बहुत जोरों से बोला भी है, मोदी जी ने भी कहा है, उसको रेवड़ी की राजनीति बताया है। मगर नई पार्टियां आती हैं और जो है ऐलान करना शुरू कर देती हैं, इलेक्ट-, इलेक्ट्रिसिटी मुफ्त, अ, हेल्थ केयर मुफ्त, एजुकेशन मुफ्त, हज़ार रुपये यहाँ देंगे, तीन हज़ार रुपये वहाँ देंगे। इस, इस तरह की राजनीति के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, गुजरात है, यहाँ एनालिसिस करने वाले लोग हैं, पढ़ने वाले लोग हैं, समझने वाले लोग हैं।
और सोच समझकर एनालिसिस कर कर गुजरात की जनता फैसला लेती है। अब तक जो वादे किए गए इसका योग बताए तो गुजरात का बजट 2,42,000 करोड़ है और वादे हो गए हैं 3,52,000 करोड़ के। नई इनकम कुछ नहीं करनी है, पुराना बजट एज इट इज और 3,52,000 करोड़ लाना है। कोई बता दे जरा कैसे लाएंगे, इसका तो हिसाब दे। ये गुजरात की जनता समझती है। और कुछ वादे तो इतने हास्यास्पद है, हम प्राथमिक शिक्षा को फ्री करेंगे। हमारे यहाँ 1960 से प्राथमिक शिक्षा फ्री है, अब क्या फ्री करोगे भाई तुम? फ्री ही है। उनको ये भी मालूम नहीं यहाँ क्या चल रहा है, स्वाभाविक है यहाँ के नहीं है तो, परंतु थोड़ा स्टडी तो करना चाहिए।